Namskar doston, स्वागत है आपके अपने चैनल Defence knowledge में। दोस्तों, चाइना एक मिसाइल का टेस्ट करता है अगस्त के महीने में और उस मिसाइल की खबर अब जाकर दुनिया को मिलती है। अमेरिका, रसिया, फ्रांस, ब्रिटेन जैसे देशों के बड़े-बड़े रडार भी उस मिसाइल को नहीं पकड़ पाए। अब ऐसे में अमेरिका की खुफिया एजेंसी द्वारा ये पता लगाया गया कि चाइना ने अपनी सबसे खतरनाक मिसाइल का टेस्ट कर लिया। अब इससे पूरी दुनिया में एक डर का माहौल सा बन गया और खासकर हम भारतीयों के लिए ये एक बहुत ही बड़ी समस्या आप कह सकते हो। लेकिन दोस्तों रुकिए, अभी मैं आपको इस मिसाइल की सच्चाई बताने वाला हूं, जो कि दोस्तों ज़्यादातर हमें न्यूज़ चैनल या फिर वेबसाइट से पता चली है। और इस मिसाइल के टक्कर में भारत के पास भी एक ऐसी मिसाइल है जो कि इतनी स्पीड को अचीव कर सकती है। तो इस वीडियो में आज हम इस मिसाइल के बारे में बात करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, जाइए फटाफट चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि दोस्तों सब्सक्राइब करने में बिल्कुल आपका एक भी रुपया खर्च नहीं होता और हमारा भी मनोबल बढ़ जाता है। और दोस्तों बेल आइकन पर प्रेस कर लेना ताकि हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे हम बात करते हैं इस मिसाइल के बारे में। देखिए दोस्तों, ये मिसाइल जो है ये एक हाइपरसोनिक व्हीकल है जो कि अंतरिक्ष में जाकर वहां से पृथ्वी का चक्कर लगाता और फिर जाके ये पृथ्वी पे किसी भी पॉइंट पे हमला करने में सक्षम है। दोस्तों ये बात बिल्कुल ही सही है कि चाइना ने ऐसी मिसाइल का परीक्षण किया, लेकिन दोस्तों रुकिए जरा से, ऐसी मिसाइल का परीक्षण किया लेकिन इस परीक्षण को सफल हुआ है इस चीज़ के लेके कोई पुष्टि नहीं। लेकिन आपको मैं बताऊं हुआ क्या। देखिए असल बात, जो ऐसी मिसाइलें हैं अगर मान लीजिए नीचे हिट करती हैं तो उन्हें लगभग 10 से 20 फीट की दूरी पे ही गिरना चाहिए, लेकिन दोस्तों ये मिसाइल जाकर गिरी 32 किलोमीटर दूर। अब इसे आप सफल परीक्षण कहेंगे? मेरे हिसाब से तो बिल्कुल आप इसे सफल परीक्षण नहीं कहोगे। मान लीजिए आप इस मिसाइल से भारत के कश्मीर पे हमला करना चाहते हो, चाइना इस मिसाइल से भारत के कश्मीर पे हमला करना चाहता है और ये मिसाइल जाकर गिरती है पाकिस्तान में, तो इससे दोस्तों बिल्कुल आप सफल परीक्षण नहीं कह सकते हो। और अभी तक इस मिसाइल को लेके कोई भी क्लियर जानकारी भी नहीं मिली है। अब ऐसे में हम भारतीय भी कह दें कि हमने रुद्रम 5 मिसाइल का टेस्ट कर लिया है, तो क्या पूरी दुनिया को मान लेना चाहिए? हम कहते हैं रुद्रम 5 मिसाइल को अमेरिकी रडार, चाइना का रडार और फ्रांस का, ब्रिटेन का कोई भी रडार डिटेक्ट नहीं कर पाया, हमने टेस्ट कर लिया, तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। और ये चीज़ तो बिल्कुल क्लियर हो चुकी है कि इस मिसाइल की जो हमला करने की क्षमता है पिन पॉइंट पे, वो लगभग 32 किलोमीटर दूर जाके गिरी। अब दोस्तों भारत की भी ऐसी मिसाइल है, मैं आप लोगों को बता दूं, Hypersonic Missile है जिसका नाम है Hypersonic Shaurya missile.
Hypersonic Shaurya missile बिल्कुल अलग कैटेगरी पे काम करती है। ये जो मिसाइल थी चाइना की, ये बिल्कुल अलग कैटेगरी पे काम करती है। लेकिन दोस्तों Hypersonic Shaurya missile भी 7.5 मैक की स्पीड को अचीव कर सकती है। वहीं पे अगर इस मिसाइल की टोटल स्पीड की बात की जाएगी तो चार मैक तक इसकी टोटल स्पीड बताई जाती है। धीरे धीरे भारत अपनी रुद्रम थ्री मिसाइल को भी डेवलप कर रहा है। अब ऐसे में दोस्तों भारत के पास भी कुछ दिन बाद Hypersonic Missile हो जाएगी, तो इसमें बिल्कुल भी घबराने की, बिल्कुल भी डरने की बात नहीं है। हम भारतीयों के पास भी ऐसे ऐसे हथियार हैं जो चीनियों के अंदर घुस के चीनियों को मार सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैंने यहाँ पे देखा कुछ न्यूज़ चैनल इतना ज़्यादा हवा हवाई बना चुके हैं इस बात को लेके कि हम भारतीयों के अंदर इसको लेके डर पैदा कर रहे हैं। आप खुद अगर डर पैदा करोगे तो कितनी गलत बात है। तो प्लीज़ आप इससे बिल्कुल भी न डरिए, भारत के पास भी इससे अच्छे अच्छे हथियार हैं। तो भारतीय साइंटिस्टों के लिए प्लीज़ एक लाइक और एक कमेंट्स बनता है, क्योंकि उन्होंने आज हमें सेव करके रखा है। तो दोस्तों चलता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।